हेलो एवरीवन, आज के chart of the week video में हम 3 स्टॉक डिस्कस करेंगे, जिसमें से एक फर्स्ट स्टॉक है उसमें अच्छा स्विंग देखने को मिल रहा है, तो स्विंग ट्रेडिंग के लिए बहुत बढ़िया है। दूसरा स्टॉक जिसको आप पोजिशनली भी लॉन्ग करके चल सकते हो, मींस डिप में भी ऐड कर सकते हो, तो अच्छे से चार्ट रीडिंग एक्सप्लेन करूंगा। और थर्ड स्टॉक है जिसको स्विंग और लॉन्ग टर्म दोनों, जिसमें ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो तीनों स्टॉक्स के चार्ट बढ़िया है। मार्केट में एक तरफ गिरावट है, बट इन तीनों स्टॉक्स में अच्छा हमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। और उससे पहले एक छोटा सा अपडेट की, जैसे काफी मेरे से पूछते हैं कि सर वो बैंक निफ्टी वाली हीरो जीरो स्ट्रेटजी चलती है एक्सपायरी वाले दिन, तो आप यहाँ पे देखिए कि यहाँ पर भी देखिए अभी लास्ट फ्राइडे को जैसे ये देखिए 1 PM पे एक मूव आया, यहाँ पे ये क्या था, वन साइडेड अप साइड में मूव आया, बट उसके बाद आप देखोगे 2:05 के बाद ये देखिए 13 EMA के नीचे प्राइस गया और कैसे डाउन मूव, फास्ट मूव है। तो यहाँ पे आपको देखिए एंट्री मिली 2:05 के बाद। तो स्ट्रेटजी काम करती है। आप ये देखिए वीडियो नहीं देखी है तो ये देख लीजिए, मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, because मैं इसका एक पार्ट 2 भी लेकर आ रहा हूं और साथ में फिन निफ्टी की एक्सपायरी स्ट्रेटजी भी वो भी आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि अब तो एक्सपायरी डेज काफ़ी इंक्रीज हो चुके हैं, मतलब ऑलमोस्ट एक्सपायरी डे ही है सारा वीक, तो इसलिए आपके साथ और भी मैं एक्सपायरी की वीडियो शेयर करूंगा। तो पहले वो वाली वीडियो जरूर जाके देखिए, मैं लिंक में डाल दूंगा। और अब बात करते हैं हमारा आज का फर्स्ट स्टॉक डिस्कस करने से पहले एक निफ्टी बैंक निफ्टी पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है व्यू, तो आप देख लीजिए। पहले आप निफ्टी पे देखिए कि निफ्टी देखिए लाइफ टाइम हाई से जस्ट वहां से नियर 1-2 पॉइंट से मिस होकर नीचे आ गया और वीकली कैंडल देखिए एक बेरिश कैंडल बन गई है। अब नेक्स्ट वीक के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा कि अगर ये जो है 18 जो ये ग्रीन कैंडल वाला लो है, अगर ये वीक ये 18,560 इसके नीचे अगर मार्केट कंटिन्यू जाती है तो फिर हम और भी बेरिश जोन में जा सकते हैं। आप डेली का कैंडल भी देखिए कि यहाँ पर तो ये ट्रेंड फिर रिवर्स हो सकता है, तो आप थोड़ा सा उसी के अकॉर्डिंग अपना ट्रेड प्लान करें निफ्टी बैंक निफ्टी में। और बैंक निफ्टी में बात करें तो बैंक निफ्टी में भी देखिए कि बैंक निफ्टी पर डिपेंड करेगा नेक्स्ट के लिए, because bank Nifty में क्या हो रहा है कि आप देखोगे 1 2 3 4 4 वीक रेड कैंडल बन रही है। अगर बड़ा मूव आना है तो अब नेक्स्ट वीक में कुछ ना कुछ डिसीजन जरूर आएगा कि या तो ये नीचे यहाँ से देखिए अगर ये ब्रेक होता है, ये सपोर्ट लेवल है जो 43,300 का, इसके नीचे जाता है तो 500 पॉइंट की रेंज नीचे खुल जाएगी, या फिर अगर ये 44,000 के ऊपर टिकता है तब फिर फर्दर बड़ा मूव आएगा। तो बैंक निफ्टी का भी नेक्स्ट वीक काफी इंपॉर्टेंट रोल रहेगा, क्योंकि लास्ट 4 डेज से कुछ ज्यादा बड़ा मूव नहीं है, एक स्मॉल सी रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो अगर यहाँ से नीचे फॉल आया तो फॉल भी आ सकता है, और अगर बड़ा मूव अपसाइड आया तो वो भी पॉसिबल है। अभी दोनों साइड पॉसिबल है क्योंकि अभी एक रेंज में है। तो जब भी कोई ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आए एक स्मॉल सा स्टॉप लॉस लेकर ट्रेड जुट करें, बड़ा प्रॉफिट बन सकता है।
I hope आपको समझ आ चुका होगा, क्योंकि आप डेली का चार्ट भी देखोगे तो डेली के चार्ट पे ये जो कैंडल है, इस कैंडल के इनसाइड ही ये देखिए 1 2 3 4 5 6 कैंडल बन चुकी हैं। तो अब एक बड़ा वन साइडेड मूव आने वाला है, तैयार रहिए। चलो अब बात करते हैं हमारे फर्स्ट स्टॉक आज की। और उससे पहले आप एक बार थोड़ा सा यहाँ पे अपडेट देखिए कि मैंने आपको राम रत्ना वायर्स लिमिटेड दिया था और ये स्टॉक देखिए कैसे अच्छा मूव कर रहा है मार्केट के गिरावट में, इसमें भी कोई पैनिक नहीं है। ये लास्ट टू लास्ट वीक दिया था आपको, तो ये इसमें जो आपको फर्स्ट टारगेट दिया था वो ऑलमोस्ट अचीव हो चुका है। तो chart of the week video में देखिए कि आपको क्या होता है कि आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है, उसके साथ ही कई बार होल्ड करना। अगर कोई स्टॉक अप ट्रेंड में है तो उसको होल्ड कीजिए, कोई डाउन ट्रेंड में जा रहा है उसको एग्जिट कीजिए, अप ट्रेंड को होल्ड कीजिए बड़े टारगेट के लिए। अब बात करते हैं आज का हमारा फर्स्ट स्टॉक है सारेगामा लिमिटेड। इसका पहले ये देखिए यहाँ पर आप किसका हाई यहाँ पर बना था, ये 543, वैसे ये स्टॉक स्प्लिट हुआ हुआ है। तो अब जिसने लो मारा यहाँ पर 305 के पास, तो काफी अच्छे प्राइस पे आ गया था नीचे। और इसमें ये एक ट्रेंड लाइन थी, ये ट्रेंड लाइन का रिवर्स हो चुका है। तो अगर कल को मान लो मार्केट थोड़ा सा ये अगर आपको डिप में मिल जाता है तो एक बेस्ट रहेगा 350 के आसपास, और इसको फिर आप टारगेट प्ले कीजिए 420, 420 50 और then फिर 500 प्लस। तो ये एक अच्छा स्विंग प्लेयर रह सकता है, because इसमें अगर आप देखोगे तो इसमें वॉल्यूम भी अभी काफी डेज बाद हमें वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। पहले वॉल्यूम बिल्कुल फ्लैट था यहाँ पर और लास्ट वीक वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। तो अगर इसमें मोमेंटम बना रहा तो कंटिन्यू 450 तक रह सकता है। अगर आप स्टॉप लॉस रखना चाहते हो स्विंग ट्रेडिंग पर्पज से, तो स्टॉप लॉस ये जो इस वीक का लो था ये लो आप रख सकते हो, इसका लो है करीब ये 338, तो 330 का आप स्टॉप लॉस स्विंग ट्रेड के लिए इसको प्लान कर सकते हो। और जितना डिप मिले थोड़ा 2-3 पार्ट्स में आप ले सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा, जिसको आप लॉन्ग पोजिशनली भी लेकर चल सकते हो। इसका पहले आप मंथली चार्ट देखिए, मंथली चार्ट देखिए, स्टॉक का नाम है टैक्स रेल। यह मंथली चार्ट देखिए कि मंथली चार्ट में एक ट्रेंड लाइन था जो अभी ये नवंबर 2022 में वैसे ब्रेक हो गया था, बट उसके बाद प्राइस नीचे आया। इसका थोड़ा चार्ट आप ध्यान से देखना, इसका वीकली चार्ट काफी इंपॉर्टेंट है कि आपको कैसे एंट्री लेनी है, कितनी क्वांटिटी लेनी है, वो सब आपको समझ आएगा। तो यहाँ पर अभी मंथली ये कैंडल देखें तो अच्छी कैंडल बन रही है। इसमें देखिए यहाँ पर भी ऐसा नहीं है कि जब कई बार वॉल्यूम अगर ज्यादा हो जाए तो फिर प्राइस नीचे नहीं आता। यहाँ पर वॉल्यूम देखिए पिछले वाले वॉल्यूम से इंक्रीज थे, बट उसके बाद प्राइस फिर से नीचे आया, बट चार्ट खराब नहीं हुआ, बट वो प्राइस जरूर नीचे आया। अभी देखिए वॉल्यूम इसमें ऐसे इंक्रीज हो रहे हैं, जब भी एक मूव आ रहा है वॉल्यूम इंक्रीज हो रहे हैं। अब आप इसका वीकली चार्ट देखो तो वॉल्यूम जैसे इंक्रीज हो रहे हैं और जब प्राइस देखिए नीचे आ रहा है, प्राइस नीचे आ रहा है, तब कोई खास वॉल्यूम नहीं है। तो आपको ये देखना होता है कि जब प्राइस कोई नीचे आ रहा होता है, जैसे मैंने पहले भी कई वीडियो में डिस्कस किया हुआ है कि अगर प्राइस स्लोली स्लोली नीचे आ रहा है तो उसको आप वॉच लिस्ट में रखो, वो कभी भी एक बड़ा फिर स्विंग मूव दे सकता है। हाँ, अगर प्राइस ऐसे फॉल हो रहा है, ऐसे फॉल हो रहा है डाउन फास्ट एक बड़ी बड़ी कैंडल बना रहा है, तो उसको अवॉइड कर दो, उसको काफी टाइम के लिए फिर उस स्टॉक को अवॉइड कर दो। बट अगर स्टॉक यहीं धीरे धीरे स्लोली मूव कर रहा है, वॉल्यूम नहीं है, तो उस स्टॉक को रिवर्सल के लिए वेट करो, वो रिवर्सल आ सकता है उसमें। तो वीकली चार्ट पे आप देखोगे कि इसमें ये 200 EMA के पास बार बार इसने सपोर्ट लिया। यहाँ पर ये 42 का लेवल, 40 के आसपास इसका अच्छा लेवल था। जैसे काफी ट्रेडर पूछते हैं सर ये कब चलेगा कब चलेगा, तो ये देखोगे अगर आप ऐसे स्टॉक्स को होल्ड करते हो, होल्ड करके चलते हो, तभी आपको बड़ा प्रॉफिट होता है नीचे के लेवल से। फिर आप वो मिस कर जाते हो कि मैंने तो होल्ड किया नहीं, एग्जिट कर दिया। तो ऐसे स्टॉक्स में आपको एंट्री कैसे करनी होती है, अभी जैसे प्राइस ये 75 हो चुका है, फिर से इसमें एक मूव आ चुका है। ऐसे स्टॉक्स में आपको पहले क्वांटिटी कम लीजिए, क्योंकि आपको पैनिक तभी आता है जब आपने क्वांटिटी ज्यादा ले लेते हो, ज्यादा एकदम से कि ब्रेकआउट देकर बड़ी क्वांटिटी ले लेते हो, फिर आप उसको होल्ड नहीं कर पाते। होल्ड तभी कर पाओगे जब पहले आप क्वांटिटी कम लीजिए। जब आपको लग रहा है कि कोई स्टॉक ऐसे स्लो भी हो जाता है, नीचे आता है, तो पहले क्वांटिटी कम लो, फिर जैसे नीचे और आता है ये 60 के आसपास, तो क्वांटिटी और ऐड कर लो, 40 के पास आता है और ऐड कर लो। तो ऐसे ऐसे स्टॉक्स में इस स्ट्रेटजी के काम कीजिए अगर आप पोजिशनली होल्ड करना चाहते हो। हाँ, अगर आपका स्विंग ट्रेडिंग का माइंडसेट है तो फिर आप क्या करो, इसमें ये 60 का स्टॉप लॉस रखो और फिर इसको ऊपर टारगेट के लिए जाओ। एटलीस्ट टारगेट इसमें रहेंगे 100 प्लस के टारगेट, इसमें जो नेक्स्ट टारगेट है सॉरी वो 100 प्लस के टारगेट है, 109 और 137 ये टारगेट रहेंगी अभी। तो इसको जितना आप, अब आपके माइंडसेट पे है कि आपको इसको स्विंग ट्रेड के लिए प्ले करना है, पोजिशनली प्ले करना है, मैं सजेस्ट करूंगा पोजिशनली पे करो at least 3 to 6 month plus, और थोड़ा डिप में इसको ऐड करो, पेशेंस के साथ होल्ड करो। ये 200 EMA के पास आए दोबारा अगर तो और इसको ऐड करो। तो ये स्ट्रेटजी अगर आपने नहीं देखी हमारी 200 वाली तो जाके जरूर देखिए कितना अच्छा वर्क करती है। अब बात करते हैं हमारा आज का लास्ट स्टॉक। लास्ट स्टॉक देखिए बड़े प्राइस का है, बट इसमें अगर आप देखिए तो इसमें भी हमें एक काफी टाइम बाद ये स्टॉक 50% डिस्काउंट पर है। इसका भी आप एक बार मंथली चार्ट देखिए पहले। यहाँ पर स्टॉक का नाम है जिलिट, और ये देखिए ये स्टॉक ने देखिए 2014 से लेकर 2019 तक अच्छा मूव दिया, बट उसके बाद से एक डाउन ट्रेंड में है। और अगर मैं इसका यहाँ पे देखिए फिबोनाची भी लगाता हूँ तो फिबोनाची आप इसमें देखिए कि ये स्टॉक जहाँ से रिवर्स किया है वो 0.61% का रेशो वहीं से रिवर्स किया जहाँ से रिवर्स करना चाहिए एक बार।
तो अगर ये प्राइस कंटिन्यू रहते हैं तो आप ये इसका एक मेजर सपोर्ट का लेवल है 4000 का। और वीकली चार्ट में देखते हैं तो वीकली चार्ट में देखिए कि ये इसने अभी ये जो कैंडल, एक कैंडल बनी थी बड़ी सी, जैसे मैंने आपको अभी एग्जांपल भी दे रहा था कि अगर ऐसी कोई बड़ी रेड कैंडल बने तो थोड़ा टाइम वेट करो, क्योंकि देखो कितने वीक इसने यहाँ पर टाइम लिया, यहाँ पर टाइम लिया, तो अब इसने यहाँ पर एक ब्रेकआउट दिया है। तो अगर थोड़ा सा स्मॉल डिप भी मिलता है आपको 4600 या 4700 के पास, तो वहां पर भी एक फ्रेश एंट्री बनती है, करंट प्राइस पर भी बन सकती है, ले सकते हो। और ये टारगेट रहेगा इसका 52960 तक का, या फिर ये जो लास्ट इसका स्विंग हाई था वहां तक, तो 5200 और 5400 ये आपके टारगेट रहेंगे। और इसमें स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस इसमें थोड़ा डीप है 4200, बट अगर आपको लगता है कि ये स्टॉक अगर ये 4600 के नीचे क्लोज दे दे तो फिर आप इसको शॉर्ट टर्म वाले ट्रेडर तो एग्जिट कर सकते हो, बट पोजिशनली वाले होल्ड कर सकते हो, क्योंकि इसमें देखिए अभी लगता नहीं कि इतनी जल्दी शायद कोई नीचे जाए, कोई न्यूज ना आए तो ये जो कैंडल अभी बनी है यहाँ पे आप देख रहे हो ये 4550 का ये आप ऐसा लेके चल सकते हो स्विंग ट्रेड के लिए। और इसमें ये टारगेट, क्योंकि लास्ट फ्राइडे की देखिए यहाँ फ्राइडे में एक डाउन मूव था निफ्टी में, बट इसमें अच्छा मूव था, तो डे हाई के पास क्लोज भी हुआ है, बट वॉल्यूम उतने ज़्यादा नहीं है डेली क्लोज पर, बट ये मोमेंटम बना रह सकता है। अगर ये यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये 200 EMA के ऊपर भी सस्टेन हो गया है डेली के चार्ट पर, ये डेली का चार्ट है और ये 200 EMA के ऊपर, तो इसके ऊपर अगर कंटिन्यू रहता है तो then 5200 के आसपास ये स्टॉक जा सकता है एक बार। तो स्टॉक को भी अपने रडार में रखें, पोजिशनल भी और स्विंग ट्रेड के लिए भी। तो गाइस आप वीडियो को देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, और हमारे जो फ्री टेलीग्राम चैनल है इसका लिंक आपको देखिए ये जो है trader vishal sharma इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक कर कर ही ज्वाइन करें। और साथ में मैं आज के वीडियो का डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि मैं सिर्फ आपके साथ लर्निंग और एजुकेशन के माध्यम से वीडियो शेयर कर रहा हूँ। अपना डिसीजन लेने से पहले, अपना इंटर लेने से पहले अब आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस आना चाहिए, आपको चार्ट रीडिंग समझ आनी चाहिए, या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लीजिए। तो I hope video आपको अच्छा लगे, लाइक कर देना, शेयर कर देना, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, और हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।